हाई फ्रेंज विल्कम बेक तु मैं टुप चैनल इसमी प्लाबित आई हूप अब सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो दीखिया है जो मेरी क्लाइंट है उनकी हैर बहुत ही ज्यादा कर ली है और उनकी हैर बहुत ही ज्यादा तूट रहे और गीर रहे थे और मेरी अपनी क्लाइन को मैंने दिखा रही थी उनकी हैर की हालन तो मैं उनकी हैर पर step cutting करने जा रही हूँ तो किस तरह दिखिये मैं उनकी हैर पर step cutting करूँगी पहले तो मैं उनकी हैर पर five section आगे तीन और पीछे दो section बना लूँगी फिर मैं जो उनकी middle को कि प्रेजल की हयर को मैं उसके साँ मिलाते हुए उपर ले जाओंगी और 180 डिगृ पर को कद करूंगी इस昨़े还row झाहिके न यह अच्छी तरह से कम की जैे opinion के और ़ियो कारा को क को सिद फिक फक्रेशा को अर्यार को रहा है था है भी अप्रिंग होंद्टी Pakण में खिर और यह देखे मैंने फिर एक बार रिचेक कर लिया है है को फिर मैं क्या करूंगी जो उनकी दूसरे साइट की सेक्षन है उसको भी सेम प्रोसेस से मैं जो मैंने हैर कट किया था उसका गाइडलाइन लेते हुए 180 टेगर पे लेके जाओंगी उपर और मैं हैर को कट कर दोंगी देखे मैंने दूसरा सेक्षन भी कट कर लिया है आगे की सेक्षन कितनी इजली मेरे कट हो गये है अभी मैं पीछे जो है ना उसकी एक सेक्षन लोगी उसको मैं आगे की हैर का गाइडलाइन बनाते हुए 180 टेगर पे उपर लेके जाओंगी फिर मैं कट कर दोंगी और आप की हैर इस्टरस से डेमेज होते है या फिर कर ली होती है रफ होती है तो उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लेम होता है तो मैंने इस सेक्षन की हैर कटिंग भी कंप्लीट कर लिया है अभी मैं उनकी नेक साइड पी हैर पे कटिंग करूंगी और यह दिखे मैंने बार बार अभी तक 3 times मैं उनकी hair को चेक कर रही थी त्यूंकि उससी क्या होता है कि आपकी ना hair की जो cutting है वो perfect आती है अगर uneven hair रह जाते हैं तो आप लोग क्या कर सकते हैं cut कर सकते हैं और ये देखे मैंने जो उनकी next section है जो last हमारी section है उसको भी अच्छी तरस से cut कॉम करके cut कर लिया है और आप लोग उन्हें पहले ही देखा था मैंने उनकी hair को shampoo नहीं कर आया था लेकिन अच्छी तरस से hair को उनका weight कर लिया था और अभी मैं क्या करूंगी उनकी नीचे जो uneven destroyed hair है तो मैं उसको cut कर लूँगी नीचे की जो मैं आनिफन hair देखूंगी उसको cut कर लूँगी क्योंकि उनकी hair ना already बहुत ही ज्यादा नीचे damaged side camera में आप लोगों को नहीं नजर आ रहा था तो मेरा बीच में मेरा जो मैं चाहती थी वो मेरा steps बन गये हैं अभी मैं आगे की hair को क्या करूंगी उन जितना चाहती है उतनी length पे cut कर लूँगी वो hair को ज्यादा आगे short नहीं करना चाहती थी और फिर मैं क्या करूंगी उस की पीछे की hair को लेते हुए मैं cut cutty जा रही हूँ इस तरह से मिलाते हुए आप लोग पीछे की पूरे hair को दो पार्ट में दिखाट के कर लीजिए फिर इस side की hair को इस side की guideline के सान मिलाते हुए cut कर दीजिए और ये मेरा side का जो hair है उसका cutting भी मैंने complete कर लिया है अभी मैं क्या करूंगी same process से उनकी जो next side की section की hair है उस पे भी मैं same process से hair को cut कर लोंगी और ये दिखे मैंने finally अपनी जो client है उनकी hair cutting कम्प्रीट कर लिया है अभी उनकी यार कितनी ही एक अच्छी healthy look दे रहा है और बहुत सारे उनकी हार पे steps बन गहे थे और layers बन गहे थे और ये दिखे आशाकटियों आप लोग को मेरा आसकाई वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लेगी तो प्लीज मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए साथ में like comment और share भी कीजिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ बाबाई